जीवन जो है वो ख्षर एस्पेक्ट है और सत्ता जो है वो अक्षर एस्पेक्ट है अक्षर में ख्षर है और ख्षराक्षर सू उत्तम पूर्श उत्तम यह आखो सटप है वह ख्षर को मतलब क्या जो साइकल चल रहे है cycleically चल रहे है वो ख्षा रहे जावे फिर renew होके आवे जावे फिर renew होके आवे rent कि तरह हाई हो अपने भी सांस तो ऐसे ही जा रहे है कार्बन होके जा रहे है पलण पेढ अनसू renew होके oxygen बन किया रहे है पेढ भी यही समाज़ता है अब देखो अपन को घमंड है अपने को घमंड है कि ये हवा मेरे लिए अपने ठाकु जी करपा है कि अपनी हिंदू थियोलोजी या माइथोलोजी या रिलिजन में ये घमंड अपने को नहीं रखने की कई है बाकी नॉर्मली सब जगा यह ही माने जाए कि यह सृष्ठी मनुशी के लिए और पेड़ सु जा कर पूछो तो पर वो तो यही समझत हो पेड़ जो है वो कार्बन जो मनुशी छोड़ रहे है वो मेरे लिए छोड़ रहे है वो ऐसे नहीं समझता है कि मनुशी के लिए मैं oxygen छोड़ रहे हूँ पेड़ सु यदि अपन पूछां तो पेड़ क्या कहगो ये सब मेरे साधन है जैसे gas को cylinder हो है न मेरे जीने के साधन है gas को cylinder हो है वहाँ oxygen को hospital में ऐसे मेरे जीने के साधन है वो अपने को oxygen को cylinder मानतो है कारबन को cylinder के सब मेरे लिए कारबन छोड़ रहा है वासु मैं जी रहे हूँ बगवान की बड़ी कृपा है कि इतने इतने कारबन के cylinder पैदा कर रहे है अपन यह सोचें कि वरिक्ष मेरे लिए क्योंकि oxygen के cylinder है अब कौन कौन के लिए है गीता को परष्ट संदेश है देवान भावयता ने न ते देवा भावयंतु वा परस परम भावयंतु सृष्टी को constitution ही यह तरह से बनाया कि कोई एक के लिए कुछ नहीं है सब एक दूजे के लिए है जब वा format को तुम समझोगे तो तुम यह ख़र और अक्षर को प्रभेच समझ प्रकोगे कि यह ख़र को जो पूरो constitution है वो यह ढंको है कि सब एक दूजे के लिए है कोई एक के लिए दुनिया में कोई चीज नहीं है I don't know सो खोटी अहंता और खोटी ममता दोनों ही अपनी बेवकूफी के कारण पैदा होती हो है जब अपन एक दूजे के लिए है कि हमें अहंता की बात क्या है अपन अहंता करें कि पेड़ मेरे लिए है बेवकूफी है ना पेड़ सु पूछो अभी दिल्ली में ओ खा गयो वाइट टाइगर पागल को देखे हो अपने तो टाइगर ने कितनी चेकिंग करी कि बाई मेरे पिंजरा में आ गयो तो मेरे लिए आयो के नी दो-चार बखत हाथ लगा के देखे हो कुछ करे है कुछ नी करे है एक बखत मुँ लगा के देखे हो कुछ कर रहे है कुछ नहीं कर रहे है चोथे attempt मन की की तो मेरे इलिए आयो है उठा के का गए हो अई बहुत मेरे मोडा में कोई चीज़ आई है तो मेरे इलिए तो आई होईगी के नि अब अब अपन ये फांका रखें का मनुश्य के लिए सारी सृष्टी है वो टाइगर सूपूचो नव वाइट टाइगर सू कि मेरे पिंजरा में ये आदमी आयो तो आयो क्यों तो वो औने checking करी है देखो clip में दो-तिन बक्ट हाथ लगा के checking करी है मेरे लिए आयो कि नि अब वो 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 विचारा आदमी करे बहुत है हाय हाय पत्फरें फेंक रहे हैं सब करें तो आको समझ नहीं आ रहे हैं कि बहुत क्या चक्कर है ये ढुकला साउटिंग क्यों कर रहे हो silently क्यों नहीं मों में जा रहे हो दो-तिन बार हात लगा के देख लियो देखे हो कि वह कोई रिस्क नहीं है सीधो उठा के खा गयो कौन कौन के लिए सब एक दूसरे के लिए ये मूढ रहा से या में खोटी ममता और खोटी अहनता वो अपनी फितूर है बाकि सब एक दूसरे के लिए प्रान अपान के लिए है अपान प्रान के लिए है या तरह से इंटरडिपेंडेंडेंट पूरी सिस्टम है क्षर की वो जो इंटरडिपेंडेंडेंडेंजी है वो वाकू क्षर बना वे है सेल्फ डिपेंडेंडेंजी अक्षर है इंटरडिपेंडेंडेंजी क्षर है और इन दोनों कमपार्टमेंट को जहां integration हो रहे हो है वो वो पुर्षत्ता में क्लियर भई बात जवी interdependent हैं वो क्षर हैं क्योंके interdependent होने कारण कमी न कभी जो मिलिये वाकू बिछरनों पड़े गोई तो वो क्षर है क्षर को तुमारे गुजराती मतलब पता है तुमको खरी जऊ खरी पड़े तेनु नाम खर खर अब खर मने क्या जे खरी न जतो होई कायम रहतो होई तो ये खर क्यों है क्योंके interdependent है ताश के पत्ता की तरह ये गिरे तो ये गिरेगो ये गिरे तो ये गिरेगो क्योंके वो interdependent होने के कारण जितनी देर एक दूसरे को सहरा लेके हैं उत्ती देर तो खड़े रहेंगे वो तो थ्री टायर, फोर टायर, फाई टायर सिस्टम बना के भी वामे तुम ताश को महल खड़ो करदो तो खड़ो रहेगो पर एक भी गिरेओ सब गिर जाएंगे क्योंके अक्षार है खरी जाय तेनू नाम ख्षार है अन्जे ना खड़तू होए तेनू नाम अक्षार अन्जे बनने ने जे पुता नामा इंटिग्रेट करतो होए तेनू नाम खुर्शत्तम इस एक लियर? नेक्स्त जे जे एक सगे अज अमेंजे एक्जाम्पल जे तुन है इमा एक अजे एक एक्जाम्पल आवे के गाय इक इन्पुत में ग्रास खाय थे अजे ऑपुत इल में जे तुह में डिएस्ट al fully are I mean in the digestive system ज्ब आऌक एक अर zadव एक्राइण है everything and everywhere is present विppy fare झाज है क्वेश्ज को यह किस्ह क्वेश्चे कै आगुत में प्यांक फूद्य एक्वाम्पल कैने रिलिट आजे कब Appeishwa प्रश्वारी जाया है लोग और हुट रॉट आपने फुट ग्रेंज नहीं नहीं आपने आपने नहीं है, तो आपट है अंदर ब्लद रॉट के टासे मावाशी फॉर्म था इस दाइजिस्टरिस्टरिस भाले प्ला इजर शिस्टम जारे बोडी छे एना थी नहीं पन अगनी एनू मेन कॉम्पोजिशन छे तो त्या कई साइकल लास है ले आए एक्जाम्पल आई पू एना थी समझी सके के कोख फॉमेशन तो छे सू छे या आपने ख्याल नथी एक वाद ताने बताऊं, इंट्रेस्टिंग और मली आपनी प्रेजिडाइश सू छे कि जेने आपने जमता होई है तेने अन्न कहिए संस्कुक ना यह उन थी, लखिलो तम्हे अध्यतेत्तिच भूतानी अध्यतेत्तिच भूतानी तस्माद अन्नम तदुच्यतेति वेदनू वचन छे हो it's a fantastic concept अन्न कोने केवाए जेने आपने जमता होई है तेनू ना मनन थी जे जमतो होई और जेने जमी शकात होई तेनू ना मनन थी so in all the instances of अन्न मतलब छे जे जमतो होई काईक ने काईक अन्न जेने जमी शकात होई वाद क्या थी शरू थाये छे light ने जमे छे पानला पानला ने जमे छे पशुपक्षियो पशुपक्षियो ने जमे छे पाछो बिजो कोई आपने इंडा खाई जता होई ये छे जानवर ने बर्ट्स ने मारी ने खाई जता होई ये छे तो इलो घास खाती होई गाए आपने गाए ने खाई जता होई ये छे तो अध्यते तीचे भूता नी आपने टाइगर खाई जता होई शार्क खाई जेती होए आवन क्याल ना हम कोई-कोई कनो माथो पन खातो है मारा जेवो अनो मारू है माथो कोई खातो है अध्यते अध्य अथिचा भूता नी तस्माद अन्नम तदुच्य तैती अन्नम मतलब सीधे सीधो संस्कृत भाषा में चे कि जे खातो होए अन्ने जेने खाई शकातो होए तेनू नाम अणन चे चाह है ईयुणPlant स्टेट्मन अनने एवो नती कि जे खाई शकातो है एवो जन तं व खोई अन छेज नी जे खाईने अनन बनेो चे अन्ने कोई कने कोई खाना रोतो मोजु छे छे ने छे आखी चेन जे नाइट्रोजन नी चेन छे न जे विरिते साइकल विरिते अन्द नी आखी एक चेन छे के आ ने आ खाये छे, तेने आ खाये छे A ने B खाये छे, B ने C खाये छे, C ने D खाये छे पाचो Z आना चक्कर माँ पाचो A ने खाई जाये चे ने साइकल चालती रहे चे अध्यते तीच भूता नी तस्माद अन्नम तदुच्य तहीती यह आपना अन्नी परिभाशा चे हो इसले, don't narrow your mind के जेने जमी शकातु हो तेनू नाम अन्न इत्मोलोजिकली यह एविज़िते कोईन थायलो टर्म चे अध्यते इती अन्नम, अथिच इती अन्नम यह गीयते इती गानम, म्रियते इती मरनम यह अध्यते इती अन्नम, अथिच इती इती अन्नम अथिच इती इती गमनम, यह अथिच इती अन्नम यह आपनी इत्मोलोजी चे अध्यते अत्ती च गम्यते गच्छती च इती गमनम अध्यते अत्ती च हसनम एटले शुँ हसती हासयती इती हसनम अध्यते अत्ती च इती अननम यह भी आपनी इत्मोलोजी चे फेंटास्टिक अन्य निवाबत मा आपने कोई दिसे आँखाड़ा कान नथी करता हाकिकत में अवे तमने जे खाऊ गुए ते खाऊ that's up to you to decide के तमने कोई ने खाई शको चो पन be ready कोई ने कोई तमने तो खाँशे खाँशे एवो फांको मन मा नहीं राखता के अमें बद्धा ने खाई जे शे एवो कोई अन्न दुनिया मा चेज नहीं के जे बद्धा जे ने खाता होई कोई ने खातो होई कोई थी खावातो होई अन्न ना फॉर्मेट्य जेवोचे हरू ना हाँ पंदर्मा श्लोक कौशल भाई सर्वस्य चाहम रदि शन्न विष्टो मतम स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च वेदेश्य शर्वे रहमेव वेथयो वेदान्त कृत वेद विदेव चाहम अनो श्लोकारत जोईए में शर्वना रदैमा प्रवेश करेलो चे मारा थी जश्मृति ज्ञान अने विश्मरान थाई छे तमें सॉरी फोर इंट्रप्शन आपने फिजिक्स थी केमिस्ट्री मा गया केमिस्ट्री थी बायोलोजी मा आवया अवे बायोलोजी थी अवे साइकलोजिकल स्फियर मा एंटर थे रहा छे के साइकलोजिकल लेयर उपर पुर्शत्म के विरीते चे तमे